हरे Krishna. आज हम श्रीमद् Bhagwad Gita के तेरहवें अध्याय के बत्तीसवें श्लोक को पढ़ेंगे। आइए पहले इसका स्वर से गायन करें। यथा सर्वगतं सौक्ष्म्यात् आकाशं नोपलिप्यते सर्वत्रावस्थितो देहे तथात्मानोपलिप्यते। आइए अब इसका शब्दार्थ देखते हैं। यथा सर्वगतं सौक्ष्म्यात्, जिस प्रकार सर्वत्र व्याप्त सूक्ष्म होने के कारण, आकाशं नोपलिप्यते, आकाश न उपलिप्यते यानी नहीं लिप्त होता। यथा सर्वगतं सौक्ष्म्यात् आकाशं नोपलिप्यते। आइए अब अगली पंक्ति पे चलते हैं। सर्वत्रावस्थितो देहे, सर्वत्र अवस्थितः यानी सभी जगह स्थित शरीर में, तथात्मानोपलिप्यते तथा आत्मा न उपलिप्यते यानी उसी प्रकार आत्मा नहीं लिप्त होता। सर्वत्रावस्थितो देहे तथात्मानोपलिप्यते। तो इस श्लोक का अर्थ हुआ, जिस प्रकार आकाश सर्वत्र व्याप्त है पर सूक्ष्म होने के कारण किसी से लिप्त नहीं होता, उसी तरह देह में सर्वत्र स्थित आत्मा शरीर से कभी लिप्त नहीं होता।